Next topic start कर रहे हैं हम chapter number five, that is constrained motion on plane curve या समतलीय वक्रों पर प्रतिबंधित गति। इसके अंदर हम जो कोई भी कण किसी वक्र पर गति करता है, मान लो एक कण है, वो एक वक्र पथ पर गति कर रहा है। इस वक्र पथ पर जब गति कर रहा है तो उस पर गुरुत्वाकर्षण के साथ साथ बाह्य बल भी अगर कार्यरत हो जिसके अधीन ये गति कर रहा हो, तो उसे हम प्रतिबंधित गति कहेंगे। ये एक प्लेन कर्व है, प्लेन कर्व पर हमारे पास एक पार्टिकल है। इस पार्टिकल के ऊपर mg गुरुत्वाकर्षण बल जो बाहर है वो नीचे की ओर लग रहा है। इस गुरुत्वाकर्षण के साथ अगर अन्य बाह्य बल भी कार्यरत हो, जो एक्सटर्नल फोर्स हैं वो भी इस पर अप्लाई हों। फॉर एग्जाम्पल, जब वक्राकार पथ पर गति करेगा तो प्रतिक्रिया बल भी कार्यरत होगा। प्रतिक्रिया बल, या हम इसको प्रतिक्रिया बल को कहेंगे रिएक्शन फोर्स, ठीक है। तो रिएक्शन फोर्स जो होगा वो ऑलवेज जो टेंजेंट होती है उसके परपेंडिकुलर होती है, यानी स्पर्श रेखा के लंबवत दिशा में प्रतिक्रिया बल कार्यरत रहता है। तो अगर यहाँ पर हमारे पास कोई भी इसका वेलोसिटी या जो हमारे पास टेंजेंट है तो प्रतिक्रिया बल भी कार्यरत हो, इसके 90 डिग्री एंगल बनाते हुए mg बाहर भी कार्यरत है, और इसके ऊपर केंद्रीय और स्पर्श रेखीय वेग, अगर वेग है तो m से गुणा करने के बाद में त्वरण, त्वरण भी ज्ञात किए जा सकते हैं, स्पर्श रेखीय और अभिलंबिक त्वरण, यानी रेडियल और टेंजेंशियल हमारे पास जो एसेलरेशन है वो भी हम रेडियल नहीं, नॉर्मल एंड टेंजेंशियल एसेलरेशन भी कैलकुलेट कर सकते हैं। उनको मास से मल्टीप्लाई करें तो उनका फोर्स कैलकुलेट किया जा सकता है। तो उनके अधीन अगर किसी भी वक्र की गति के बारे में हम अध्ययन करें तो वो प्रतिबंधित गति कहलाएगी, किसी भी समतल वक्र पर कण की प्रतिबंधित गति। जैसे कि एक पत्थर बांधकर रस्सी को घुमाएं, वर्ताकार पथ बनेगा, वो प्रतिबंधित गति है। प्रतिबंधित गति कैसे है? क्योंकि वो निश्चित है हमारे पास, उसमें एक तो उसका भार नीचे की ओर जो उसको त्वरित कर रहा है, लेकिन एक बल और लग रहा है जो उसको लगातार एक वर्ताकार पथ में, एक सर्कुलर मोशन में हमारे पास लगातार घूमने के लिए बाध्य कर रहा है, उसको हम क्या कहेंगे? प्रतिबंधित गति। इसमें दो प्रकार की गति के बारे में हम बात करेंगे। एक तो होगा सर्कुलर मोशन, जो पहला टॉपिक है वो सर्कुलर मोशन में है, यानी वर्तुल गति, और एक हम जो टॉपिक करेंगे वो है हमारे पास चक्रजीय गति, साइक्लोइडल मोशन।
चक्रजीय गति। दो टॉपिक है और दो एक्सरसाइज है हमारे पास, फिफ्थ ए और fifth B. First exercise based on circular motion है, सेकंड एक्सरसाइज साइक्लोइडल मोशन है, जिसे हम चक्रजीय गति कहेंगे। सर्कुलर वर्तुल गति और सर्कुलर मोशन का मतलब क्या है? सबसे पहले अगर कोई सर्कल के अंदर एक कोई भी कण आउटर साइड में भी हो सकता है और इनर साइड में भी, सर्कल के अंदर अगर कोई भी कण लगातार गति कर रहा है तो उसकी गति की विवेचना करना। गति की विवेचना का मतलब एक उसमें कब तो कण जो है वो लगातार गति करके एक सर्कल पूरा कर देगा, कौन सी ऐसी कंडीशन है कि जब उसकी आ, किसी बिंदु पर जाकर कण जो है वो अपने आ, पथ को छोड़ देता है, डायरेक्ट गिर जाता है। और कुछ स्थिति ऐसी भी होती है जिसमें वो एक निश्चित दूरी तय करने के बाद में इस तरह से वो लगातार एक ऑसिलेशन करता रहता है हमारे पास। तो वो कंडीशंस क्या है, उन कंडीशंस के बारे में उस किस वेग से उसको फेंका जाए, वो पूरी गति कर जाए या फिर उसी में ऑसिलेट होता जाए या किसी निश्चित बिंदु पर जाकर अपने आप को उस पथ से अलग करते हुए एक प्रोजेक्टाइल मोशन के रूप फॉर्म में गति करता रहे, उसके बारे में हमें स्टडी करनी है। उससे पहले हम इसमें ऊर्ध्वाधर समतल में स्थित एक चिकने वक्र की गति पर विचार करेंगे। यहाँ पे हम इसमें टॉपिक लेके चल रहे हैं, गति की विवेचना करेंगे कि अगर कोई भी समतल वक्र में कण लगातार गति कर रहा है तो उसकी गति किस प्रकार की होगी, उसमें प्रतिक्रिया बल क्या लगेगा, उसमें गति की समीकरण क्या बनेगी, प्रारंभिक वेग हमें दिया होगा, अंतिम वेग और प्रारंभिक वेग में संबंध क्या बनेगा, उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। इसमें ऊर्ध्वाधर समतल में स्थित वक्र की गति या motion on a smooth curve in a vertical plane के बारे में बात कर रहे हैं। मान के चलते हैं कि ए बी, ये हमारे पास एक्स एक्स है, ये वाई एक्स, इसमें ये एक कर्व है, प्लेन कर्व, स्मूथ कर्व है। स्मूथ कर्व का मतलब है कि इसमें जो फ्रिक्शन है वो नहीं अप्लाई होगा, फ्रिक्शन को हम नेग्लेक्ट करके चल रहे हैं। जो घर्षण है वो हमारे पास इस कण पर गति नहीं आ, मान्य नहीं है। स्मूथ कर्व का मतलब यही होता है कि एक ऐसा कर्व है जिस पर फ्रिक्शन नहीं अप्लाई हो रहा। इस पर एक कोई भी particle A point, A point के coordinate x zero comma y zero, इस पॉइंट से कण गति करना स्टार्ट करता है और किसी निश्चित समय पर उसकी स्थिति P बिंदु पर, जहां P के निर्देशांक x कोमा वाई है, टी समय पश्चात हम मान के चलते हैं कि कण की स्थिति P बिंदु पर है। अगर P बिंदु पर है तो निश्चित सी बात है P बिंदु पर एक तो बल कार्यरत होगा, बाहर कार्यरत होगा, जो नीचे की ओर गुरुत्वाकर्षण बल होगा। हमेशा m द्रव्यमान का अगर कण मान के चलते हैं तो mg बाहर जो है वो नीचे की ओर कार्यरत रहेगा। दूसरा प्रतिक्रिया बल होगी। प्रतिक्रिया बल अगर यहाँ पर हम स्पर्श रेखा बनाएं, वो स्पर्श रेखा एक्स एक्स के साथ जो कोण बनाती है उसको हम साई से लिखते हैं हमेशा। स्पर्श रेखा द्वारा एक्स एक्स के साथ बनाया गया कोण क्या कहलाता है? साई। इस स्पर्श रेखा के जस्ट परपेंडिकुलर जो हमारे पास पार्ट आता है उसी को हम प्रतिक्रिया बल कहते हैं। यहाँ पर हमारे पास प्रतिक्रिया बल कार्यरत है। अब कण को वक्राकार पथ में गति करवा रहे हैं तो एक तो अभिकेंद्रीय बल जो केंद्र की ओर लगेगा और एक हमारे पास स्पर्शरेखीय बल यानी नॉर्मल फोर्स और टेंजेंशियल फोर्स दो वर्क करेंगे इसमें। उस नॉर्मल फोर्स और टेंजेंशियल फोर्स के कारण ही हमारे पास कण में जो गति उत्पन्न होगी वो एक वक्राकार पथ के रूप में गति करेगा। भी कोई भी कण जो है वो वक्राकार पथ में तभी गति करता है जब स्पर्शरेखीय वेग और अभिलंबिक वेग लग रहा है। अगर दोनों गति कर रहे हैं तो उसके कारण एक वक्र के पथ में लगातार गति करता रहेगा। इसमें भी हमारे पास दो फोर्स अप्लाई होंगे, एक तो केंद्र की ओर जिसे हम नॉर्मल फोर्स कहेंगे या अभिकेंद्रीय बल कहेंगे, और एक हमारे पास गति होगी टेंजेंशियल फोर्स की। टेंजेंशियल फोर्स का मतलब स्पर्श रेखा की दिशा अनुदिश हमारे पास गति। तो यहां पर तो हमारे पास आएगी स्पर्शरेखीय, स्पर्शरेखीय बल, और इस दिशा में जो कार्यरत होगा वो क्या होगा? अभिलंबिक बल। अभिलंबिक बल त्वरण जो होता है वी स्क्वायर अपॉन रो के इक्वल होता था। उस स्थिति में अभिलंबिक जो बल होगा वो हमारे पास, क्योंकि m द्रव्यमान है इसलिए इसका जो वैल्यू आएगी वो m v square upon rho. Rho क्या है? Radius of curvature, radius of curvature यानी वक्रता त्रिज्या। यहां पर जो बल लगेगा वो m v d v upon d S, S चाप की लंबाई जिसको हम ए से बी तक की दूरी मान के चलते हैं, ए से पी तक जो तय की गई दूरी है कण द्वारा वो रिप्रेजेंट करता है एस। उस स्थिति में जो कण का त्वरण उत्पन्न होता है स्पर्शरेखीय त्वरण, उसको हम D two S by D T square से लिखते हैं। D two S by D T square को अगर सॉल्व करें तो V D V by D S लिख सकते हैं, फर्स्ट चैप्टर में किया था हमने।
अब इसके लिए हमें गति की समीकरण को परिभाषित करना है, प्रतिक्रिया का मान ज्ञात करना है और पूरे टॉपिक को सॉल्व करना है। सबसे पहले कण ए से बी की दिशा में इस वक्र पर लगातार गति कर रहा है। इस ए बिंदु पर इसकी जो स्थिति है वो x zero comma y zero है और पी बिंदु पर किसी समय टी पश्चात एक्स कॉमा वाई है। इस पी पॉइंट पर हमारे पास दो प्रकार के बल कार्यरत होंगे, एक तो mg नीचे की ओर और एक इसके ऊपर प्रतिक्रिया बल। लेकिन इस वक्राकार पथ में गति करने के लिए दो प्रकार के बल इसमें कार्यरत रहेंगे, एक तो स्पर्शरेखीय है यानी टेंजेंशियल फोर्स होगा और एक हमारे पास नॉर्मल फोर्स होगा। टेंजेंशियल फोर्स जो होगा उसको हम M V D V upon D S से और इसको M V square upon rho से रिप्रेजेंट करते हैं। अब गति की समीकरण, गति की समीकरण के लिए सबसे पहले इस एम जी के दो टुकड़े हो जाएंगे हमारे पास, क्योंकि नॉर्मल डायरेक्शन में देख रहे हैं और एक टेंजेंशियल डायरेक्शन में देख रहे हैं। तो नॉर्मल डायरेक्शन और टेंजेंशियल डायरेक्शन में जब इसके हम फैक्टर्स कैलकुलेट करते हैं तो एक तो इस तरफ ये जो एंगल बनेगा वो साई एंगल है, तो ये जो एंगल बनेगा वो साई होगा, क्योंकि यहाँ पर ये 90 डिग्री एंगल बनाएगा। अगर ये 90 होगा तो ये 90 माइनस साई होगा और ये 90 माइनस साई होगा तो टोटल 90 होने के कारण ये साई बनेगा एंगल। अगर ये साई बनेगा तो mg का एक फैक्टर तो बनेगा हमारे पास, कंपोनेंट बनेगा वो mg cos psi होगा और इस तरफ जो कंपोनेंट बनेगा वो mg sin psi के इक्वल आएगा। ये mg sin psi just opposite है हमारे पास किसके, mv dv upon ds के। इसका मतलब जो गति की समीकरण स्पर्श रेखा की दिशा में जो गति की समीकरण बनेगी वो m v d v upon d s is equals to m g minus m g sine psi के इक्वल होगा। माइनस इसलिए क्योंकि m g sine psi downward direction में है, जबकि M V D V upon D S upward direction में है, दोनों की डायरेक्शन ऑपोजिट है, इसलिए हम इसको नेगेटिव साइन से कंसिडर कर रहे हैं। इसी प्रकार से अभिलंबी गति की बात करें, अभिलंबी गति के अंदर अब अगर बात करेंगे तो इसमें एक तो प्रतिक्रिया बल ऊपर की ओर है, एक अभिलंबिक बल M V square upon rho ऊपर की ओर है, लेकिन जो एम जी कॉस साई है वो नीचे की ओर विपरीत दिशा में है। हम प्रतिक्रिया बल निकालना चाहते हैं, प्रतिक्रिया बल निकालना चाहते हैं तो आर बराबर क्या बनेगा, आर बराबर एक तो हमारे पास हो जाएगा M V square upon rho और माइनस का हो जाएगा एम जी कॉस साई। ये हमारे पास दो इक्वेशंस बनेंगी, इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व करेंगे और इसको फॉर्मूला हम ड्राइव करेंगे कि किस फॉर्मूले से हम अभिकेंद्रीय बल की समीकरण और स्पर्शरेखीय बल की समीकरण ज्ञात कर सकते हैं, उससे किस प्रकार से प्रतिक्रिया बल और जो हमारे पास ये जो गति की समीकरण है उसको परिभाषित किया जा सकता है। सबसे पहले ये हमारे पास इक्वेशन नंबर वन, ये equation number two. First year में हमने ये किया था, एक कोई भी अगर एस और डी वाई और डी एक्स, ये डी वाई लेते थे, ये डी एक्स लेते थे, यहाँ पे साई कोण होता था और इसको डी एस लिया जाता था। एक त्रिभुज था, इस समकोण त्रिभुज से या इस जो हमारे पास राइट एंगल ट्राइंगल है उससे साइन साई और कॉस साई की वैल्यू डिफाइन करते थे। साइन साई की वैल्यू क्या थी? D Y by D S, cos psi की value D X by D S. ये वैल्यूज बनती हैं इसमें। हम सबसे पहले साइन साई की वैल्यू इसमें पुट करते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करेंगे तो ये बनेगा M V D V upon D S is equals to minus M G sine psi की जगह D Y by D S put करेंगे। इंटीग्रेट करें तो half M V square is equals to minus M G Y plus N E constant आएगा। जब पॉइंट ए पर है, एट पॉइंट ए की बात कर रहे हैं हम, तो y की वैल्यू तो y ज़ीरो है, v की वैल्यू क्योंकि इनिशियल वेलोसिटी उसको देनी पड़ेगी हमें, जब कण गति करेगा तो उसमें इनिशियल वेलोसिटी ज़रूर होगी कोई ना कोई, डायरेक्ट कोई फोर्स हमारे पास ऐसा नहीं है जो यहाँ पर कण स्थित है उसको ऊपर की ओर गति करवाएगा। उसके लिए हमें इनिशियल वेलोसिटी उसको देनी पड़ेगी। हम लेट करके चलेंगे कि उसकी इनिशियल वेलोसिटी क्या है, u है। अगर u वेग से फेंकते हैं उसके बाद में उसकी गति की विवेचना हो रही है, इसलिए v का मान हम क्या लेके चलेंगे इस a पॉइंट पर, u। अगर ये वैल्यू यहाँ पर पुट करते हैं तो c की वैल्यू जो बनेगी वो half m U square plus m G Y zero बनेगा। इसको अगर इसमें सब्सटीट्यूट कर दिया जाए तो इक्वेशन कुछ इस फॉर्म में बन जाएगी, half m V square is equals to minus m g y plus half m U square plus m g y zero, या half m V square minus half m U square is equals to minus common m g common y minus y zero, जो कि एनर्जी की इक्वेशन है। Equation of energy, half m V square गतिज ऊर्जा होती है, गतिज ऊर्जा में परिवर्तन स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर है, यही था हमारे पास।
गतिज ऊर्जा में परिवर्तन स्थितिज ऊर्जा में परिवर्तन के बराबर होता है, लेकिन विपरीत दिशा में है, माइनस का साइन, क्योंकि वो अपोजिट डायरेक्शन में हो रहा है। गतिज ऊर्जा में अगर आ, कमी हो रही है तो स्थितिज ऊर्जा में बढ़ोतरी हो रही है, गतिज ऊर्जा में बढ़ोतरी हो रही, कमी बढ़ोतरी होगी तो स्थितिज ऊर्जा में कमी होगी, उसकी स्थिति को व्यक्त कर रहा है, इसीलिए नेगेटिव साइन आया है। तो ये एनर्जी की इक्वेशन यानी ऊर्जा की समीकरण कहलाती है और इसकी सहायता से हम v का मान निकाल सकते हैं। कोई भी position y minus Y zero क्या व्यक्त करता है, यहाँ पे कण था, यहाँ तक पहुंचा, इसके द्वारा ये जो विस्थापन उत्पन्न हुआ है इस एक ही डायरेक्शन में, ये जो मान है उसको हम y माइनस वाई ज़ीरो लिख रहे हैं, यानी ऊर्ध्वाधर दिशा में जो परिवर्तन हुआ है वो हमारे पास y माइनस वाई ज़ीरो को व्यक्त करता है। अगर कोई भी कण गति कर रहा है और हम इस गति के समीकरण को लिख रहे हैं, ऊर्जा के समीकरण को लिख रहे हैं, तो y माइनस वाई ज़ीरो की जगह पर उसका जो विस्थापन होगा प्रारंभिक बिंदु से जिस भी बिंदु तक लेके जा रहे हैं वहां तक का जो दूरी होगी उसको हम कैलकुलेट करेंगे। इसमें यहां से अगर we square का मान निकाल के इसमें पुट कर दिया जाए, आपके पास जो इक्वेशन बनेगी उसे हम प्रतिक्रिया के लिए समीकरण कहेंगे। पहले इतना नोट कर लीजिए, फिर मैं आगे कराऊंगा। इसमें हमने जो अभिलंबिक बल था वो M V square upon rho is equals to, क्योंकि आर तो अभिलंबिक की दिशा में है, M G cos psi opposite direction में है, इसलिए R minus M G cos psi से रिप्रेजेंट करेंगे। अब हम आर की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो इक्वेशन नंबर टू को सॉल्व करते हुए हम और वी स्क्वेयर की वैल्यू जो हमने अभी अभी प्रूफ किया है उसमें से कैलकुलेट करते हुए हम इसमें सब्सटीट्यूट करेंगे और जो वैल्यू है हमारे पास प्रतिक्रिया बल है वो ज्ञात हो जाएगा। अगर प्रतिक्रिया बल को ज्ञात करते हैं तो R is equals to M upon rho into V square, V square की वैल्यू पुट करेंगे जो आ जाएगी हमारे पास U square minus G into Y minus two G into Y minus Y zero and plus M G cos psi. ये हमारे पास फार्मूला रहेगा प्रतिक्रिया बल ज्ञात करने के लिए। ऊपर एनर्जी की इक्वेशन है जिसकी सहायता से हम वेलोसिटी ज्ञात कर सकते हैं, किसी भी कण द्वारा जो किसी भी समय टी पर वेग उत्पन्न होगा उसको ज्ञात कर सकते हैं, और नीचे जो इक्वेशन है उससे हम आर की वैल्यू को डिफाइन कर सकते हैं प्रतिक्रिया बल को। इसमें सिर्फ इतना ही किया है, ये एम जी माइनस का था, इधर आगे प्लस का हो गया, वी स्क्वायर की वैल्यू वहां से कैलकुलेट करते हुए और उसमें सब्सटीट्यूट किया है।